नमस्कार, गुड इवनिंग, शुभ संध्या। श्रोताओं, घड़ी में साढ़े आठ बजते ही हम हाजिर होते हैं आपका पसंदीदा स्पोर्ट्स ज्ञान प्रोग्राम लेकर। तो स्वीकार कीजिए मुकेश कुमार का नमस्कार। और आज हमने खेल खबरों पर चर्चा के लिए आमंत्रित किया है खेल विशेषज्ञ और वरिष्ठ खेल पत्रकार मलय नीरव जी को। मलय जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद मुकेश जी और स्वागत श्रोताओं का।
मलय जी, जिस तरह से आज भारत के निशानेबाजों ने प्रदर्शन किया है और स्वर्ण पदक जीतने में सफलता पाई है, क्या कहना चाहेंगे?
बस छोटी सी बात शुरू में कह देता हूँ, बाकी विस्तार से चर्चा होगी कि ये जो मिराज खान जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, शायद बहुत लोगों को नहीं मालूम होगी, इन्होंने पहले क्रिकेट खेलना शुरू किया था, अंडर 19 उत्तर प्रदेश टीम के कप्तान भी रह चुके और फिर देखिए कि निशानेबाजी की तरफ आ गए, क्रिकेट को बिल्कुल छोड़ दिया। तो ये जो खेल में परिवर्तन हुआ है, क्रिकेट से दुनिया भाग रही है दूसरे खेलों की तरफ, इसका एक जीता जागता नमूना आपके सामने आज है।
बिल्कुल, और भी खबरों पर आपसे चर्चा करेंगे। अब तक जो हेडलाइंस हैं वो अपने श्रोताओं को बता दें। भारत के मिराज अहमद खान और गनीमत शेखों ने आईएसएसएफ विश्व कप निशानेबाजी की स्कीट मिक्स टीम स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। भारत की लंबी कूद एथलीट मुरली शिवशंकर ने अमेरिका में एथलेटिक्स प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक हासिल किया। साइना नेहवाल ने एशियाई खेलों के लिए राष्ट्रीय बैडमिंटन चयन ट्रायल्स में भाग न लेने का फैसला किया और लखनऊ में आईपीएल क्रिकेट में आज लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से जारी। सबसे पहले बात करते हैं निशानेबाजी की। भारत के अनुभवी निशानेबाज मिराज अहमद खान और गनीमत शेखों ने मिस्र के काहिरा में आईएसएसएफ विश्व कप निशानेबाजी में स्कीट मिक्स टीम वर्ग में स्वर्ण पदक जीतकर भारत को अच्छी शुरुआत दिलाई है। तो सुनते हैं प्रियंका की रिपोर्ट।
भारतीय जोड़ी ने फाइनल में मेक्सिको के लुइस राउल गेलोडो ओलिवरोस और गैब्रिएला रोड्रिग्स को छह शून्य से हराया। इटली की दो बार की विश्व चैंपियन सिमोना स्कोशेट्टी और Rio Olympic champion Gabriele Rossetti की जोड़ी ने कांस्य पदक जीता है। पांचवां आईएसएसएफ पदक जीतने वाले मिराज ने 30 टीमों के क्वालिफिकेशन राउंड में 75 में से चौहत्तर अंक के साथ शानदार प्रदर्शन किया। इस मुकाबले में भारतीय जोड़ी ने मिलकर डेढ़ सौ में से 143 अंक का स्कोर हासिल किया और शूट ऑफ में मेक्सिको को चार तीन से हराकर शीर्ष पर रहकर फाइनल में पहुंची। निर्णायक दौर में मिराज ने दो शून्य की बढ़त दिलाई। दूसरी सीरीज में भी उन्होंने परफेक्ट चार का स्कोर किया। आखिरी सीरीज में मिराज दो निशाने चूक गए थे और गनेमत सेखों का एक निशाना चूका, जबकि मेक्सिको की जोड़ी के चारों निशाने चूक गए। इसके साथ ही भारत ने चार शून्य से ड्रॉ किया। Priyanka Arora, sports scan.
तो जिस तरह से प्रदर्शन आज रहा है काफी काबिल तारीफ रहा। 150 में से 143 का स्कोर इस टीम ने किया है और मैक्सिको को वो हराने में सफल रहे हैं, जबकि फाइनल में जो टीम है उसने 75 में से चौहत्तर अंक हासिल किए हैं।
बिल्कुल, देखिए मेराज जो है वो ये उनका फिफ्थ पांचवा सीनियर आईएसएसएफ मेडल है और थर्टी टीम्स की जो तीस टीमों का जो क्वालिफिकेशन राउंड होता है उसमें इन्होंने शानदार प्रदर्शन किया था और उस समय चौहत्तर पचहत्तर में से चौहत्तर इनके अंक थे।
जी। जी।
और इसके बाद जब इन जो भारत की जोड़ी है इनका अगर कुल मिलाकर देखें तो डेढ़ सौ में एक सौ तैतालीस इनके अंक हासिल किए।
अंक हासिल करना। जी।
तो उसके बाद ये जो टाइटल डिसाइडर था इसमें टॉप पोजीशन पर पहुंचे, फिर शूट ऑफ हुआ, शूट ऑफ में चार तीन से उन्होंने मेक्सिको की जोड़ी को पीटा।
जी।
तो एक बार फिर देखने में ऐसा लगा कि जो रियो और टोक्यो ओलंपिक्स में मिराज गए और नहीं कुछ खास कर पाए, तो ऐसा नहीं है कि उनमें अब शूटिंग बची नहीं है, अभी भी उनमें बहुत दमखम है और किसी भी दिन वो भारत के लिए ओलंपिक विजेता बन सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि ISSF world cup world champion रह चुके हैं, भाग ले चुके हैं और इतना बढ़िया उनका जो पूरा एटीट्यूड है और जिस तरह से उनके साथ गनीमत ने जो जोड़ी बनाई है आखिरी राउंड में, जब आप देखें कि जब मिराज पिछड़ रहे थे और उनके निशाने चूक रहे थे तो गनीमत ने संभाला। तो इस तरह से ये जो जोड़ी है, जो तालमेल है, जो अक्सर डबल्स में होता है, तो वो जरूरी है होना।
होता ही है। जी।
तो वो जो देखने को मिला, मुझे लगता है कि ये बहुत अच्छा एक शुभ संकेत है भारत की शूटिंग के लिए, क्योंकि हम लोग बहुत ज्यादा शूटर्स भारत में आ रहे हैं, शूटिंग की ओर हर तबके के लोग आ रहे हैं। अब शूटिंग राजाओं महाराजाओं का खेल नहीं रह गया। और इसके बाद जब इस तरह के रिजल्ट्स आते हैं तो जो छोटे शहरों से, खुर्जा के रहने वाले मेरा छोटे शहरों से, छोटी जगहों से निकल के जो लोग आ रहे हैं, उनको भी लगता है कि यहाँ हमारा भविष्य उज्जवल हो सकता है।
जी। कुल मिलाकर अब जब एशियाई खेल काफी नजदीक हैं, भारतीय निशानेबाजी का जो भविष्य है उन खेलों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, एशियाई खेलों को मैं मानता हूं ड्रेस रिहर्सल पेरिस ओलंपिक्स का, और हमारे निशानेबाजों की नजर इस बार ओलंपिक्स में रहनी चाहिए।
जी।
जो सिलसिला राज्यवर्धन सिंह राठौर ने एथेंस में सिल्वर मेडल जीतकर शुरू किया था, आज हमें उसको आगे बढ़ाने की जरूरत है, क्योंकि तब बहुत कम निशानेबाज थे और अब हर शहर से, हर राज्य से निशानेबाज निकल रहे हैं और सर्वश्रेष्ठ। तो हमें पूरी उम्मीद है कि एशियाई स्तर पर भी और ओलंपिक स्तर पर भी बहुत उत्तम परिणाम देखने को मिलेंगे।
निशानेबाजी के बाद एथलीट एथलेटिक्स की बात करते हैं और वहाँ से भी एक अच्छी खबर आ रही है। भारत के लंबी कूद के एथलीट मुरली श्रीशंकर ने अमेरिका के चुला विस्टा में एथलेटिक्स प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीत लिया है। पिछले वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों में रजत पदक जीतने वाले मुरली ने इस सत्र की अपनी दूसरी प्रतियोगिता में भाग लेते हुए बेहतरीन प्रदर्शन किया और वो अपने सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन आठ दशमलव तीन छह मीटर को हासिल करने से केवल शून्य दशमलव शून्य सात मीटर से चूक गए। श्रीशंकर ने पिछले वर्ष अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन किया था। चीन के मा वेइडोंग ने सात दशमलव नौ नौ मीटर की छलांग लगाकर रजत और चीन के ही हुआ फेंग हुआंग ने सात दशमलव छह एक मीटर की छलांग लगाकर कांस्य पदक जीता है। एथलेटिक्स से भी भारत के लिए अच्छी खबर।
देखिए, कॉमनवेल्थ गेम्स के सिल्वर मेडलिस्ट हैं, रजत पदक जीता था और जो आठ दशमलव दो नौ मीटर की इन्होंने छलांग लगाई थी, इसके बाद इनका वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप के लिए इनकी जगह पक्की हो जानी थी, क्योंकि वहाँ क्वालिफाइंग स्टैंडर्ड जो आठ दशमलव दो पाँच मीटर का है, उसको इन्होंने अचीव कर लिया था। लेकिन जो टेल विंड जिसके आधार पर डिपेंड करता है, निर्भर करता है कि आपको जगह मिलेगी कि नहीं मिलेगी, टेल विंड जो था वो तीन दशमलव एक मील पर सेकंड से थोड़ा अधिक था, इसलिए ये जो इन, इनको दो मीटर पर सेकंड से अगर अधिक होने पे इन्हें वो जो मार्क है उसको नहीं पार कर पाए।
मार्क मिल जाता। जी।
लेकिन मुझे इस बात में कोई शक नहीं कि आठ मीटर के मार्क को पार करने वाले ये एकमात्र एथलीट थे और चीन के जो मावे डोंग थे उनको सेकंड स्पॉट जो मिला वो सात दशमलव नौ नौ मीटर पर ही रह गए थे।
जी।
तो जिस प्रकार से इनका प्रदर्शन रहा है मुकेश जी, मुझे लगता है कि एक बहुत बढ़िया उम्मीद ये रखी जानी चाहिए कि जो आठ दशमलव तीन छह मीटर का की का इनका रिकॉर्ड है उसको भी ये जल्दी ही तोड़ देंगे।
और अब बात करते हैं बैडमिंटन की। राष्ट्रमंडल खेलों की दो बार की चैंपियन साइना नेहवाल एशियाई खेलों के लिए राष्ट्रीय बैडमिंटन चयन ट्रायल्स में भाग नहीं लेंगी। भारतीय बैडमिंटन संघ चार से सात मई तक टीम का चयन करने के लिए ट्रायल का आयोजन कर रहा है। एशियाई खेल 2023 सितंबर से 8 अक्टूबर तक चीन के हांगझू में खेले जाएँगे। बैडमिंटन संघ के महासचिव संजय मिश्रा ने कहा है कि साइना नेहवाल फिटनेस कारणों से ट्रायल में भाग नहीं ले रही हैं। इसके अलावा कुशल राज और प्रकाश राज ने भी ट्रायल से अपना नाम वापस ले लिया है। साइना आखिरी बार ऑर्लियंस मास्टर्स टूर्नामेंट में खेली थी। साइना ने जनवरी में badminton Asia mixed team championship के ट्रायल में भी हिस्सा नहीं लिया था। बैडमिंटन संघ ने विश्व रैंकिंग के आधार पर पीवी सिंधु, एच एस प्रणॉय, चिराग शेट्टी और सात्विक साईराज रंकी रेड्डी को पुरुष डबल्स जोड़ी और त्रिशा जोली और गायत्री गोपीचंद की महिला डबल्स जोड़ी का एशियाई खेलों के लिए सीधा चयन किया है।
साइना का चयन ट्रायल से हटना किस तरह से देखते हैं?
देखिए, लगातार इंजरी से परेशान रही हैं ऑर्लियंस मास्टर, उसके बाद फिर जब Asian mix team badminton championship हुई उसमें, और फिर कॉमनवेल्थ गेम्स जब पिछले साल हुए थे, आपको याद होगा कि उसमें भी इन्होंने ट्रायल्स मिस किया था।
जी।
तो इनकी फिटनेस को लेकर बहुत बड़ा सवालिया निशान लग गया है और मुझे लगता है मुकेश जी कि अब हमारी नजर उन लोगों पर होनी चाहिए, उन नए खिलाड़ियों पे होनी चाहिए जो आगे साइना के नक्शे कदम पे चल के और आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। कहा नहीं जा सकता, हो सकता है साइना वापसी कर लें, लेकिन जो लगातार निगलिंग इंजरीज इनकी रही हैं, एक के बाद एक कॉम्पिटिशन्स की ट्रायल से भी ये बाहर होती रही हैं, तो अब हमारी नजर होनी चाहिए आकर्षी कश्यप, मालविका बंसोड़, अस्मिता चलीहा, उन्नति हुडा, ये हैं वो नाम लड़कियों के जो अब कुछ दिनों में हमें याद होने लगेंगे।
बिल्कुल, और बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में सात्विक साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी ने गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचा है। सात्विक और चिराग ने मलेशिया की जोड़ी को पराजित करते हुए अपना गोल्ड मेडल हासिल किया। तो सुनते हैं जागृति की रिपोर्ट।
बैडमिंटन में भारत को पुरुष डबल्स में 1965 के बाद पहली बार गोल्ड मिला है। भारतीय जोड़ी ने मलेशिया के ओंग येउ सिन और तेओ इयो यी की जोड़ी को 16-21, 21-17 और 21-19 से पराजित करते हुए स्वर्ण पदक जीता। पहला सेट हारने के बाद भारतीय जोड़ी ने वापसी करते हुए विपक्षी जोड़ी को कोई मौका नहीं दिया और अगले दोनों सेट जीतकर खिताब अपने नाम किया। इसके साथ ही भारत का स्वर्ण पदक जीतने का अट्ठावन वर्षो का इंतजार भी समाप्त हुआ। वर्ष उन्नीस सौ पैंसठ के बाद पुरुष डबल्स में पहला गोल्ड और कुल मिलाकर देश को दूसरा स्वर्ण पदक मिला है। भारतीय जोड़ी ने सेमीफाइनल मुकाबले में चीनी ताइपेई की जोड़ी ली यांग और वांग ची लिन का सामना किया था। पहला सेट कड़ी स्पर्धा वाला था। भारतीय जोड़ी ने इसे 21-18 के अंतर से जीत लिया था। इसके बाद दूसरे सेट से पहले वांग ही लिन चोट के कारण रिटायर्ड हो गए। इस तरह भारतीय जोड़ी वॉकओवर के बाद फाइनल में पहुंच गई। पुरुष डबल्स में भारतीय जोड़ी से पदक की उम्मीद थी और उन्होंने निराश नहीं किया। भारतीय बैडमिंटन जगत के साथ साथ सात्विक और चिराग शेट्टी के लिए भी ये गोल्ड मेडल काफी ज्यादा मायने रखता है। जागृति शर्मा, स्पोर्ट्स स्कैन।
और अब बात करते हैं आईपीएल क्रिकेट की। लखनऊ के अटल बिहारी वाजपेयी इकाना क्रिकेट स्टेडियम में आईपीएल क्रिकेट में लखनऊ सुपर जायंट्स का मुकाबला रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर से हो रहा है। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने टॉस जीतकर बल्लेबाजी करते हुए ताजा समाचार मिलने तक चौथे ओवर में तीन विकेट पर नवासी रन बना लिए थे। रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की हालत काफी खराब नजर आ रही है।
देखिए, शुरुआत अच्छी हुई थी। मुझे लगता है जिस तरह से बारिश हुई थी लखनऊ में और कहा जा रहा था कि वहां स्पिनर्स को काफी मदद मिलेगी, ये सब देखते हुए विराट कोहली और डुप्लेसी ने खुद ये जिम्मेदारी उठाई कि चलो हम ही शुरुआत करते हैं, और उन्होंने आकर वहां ओपन किया। दोनों कुछ देर तक तो अच्छे चले, लेकिन उसके बाद विराट आउट हो गए। हालांकि फैफ डुप्लेसी अभी भी टिके हुए हैं, उन्होंने 33 गेंदों में सैंतीस रन बनाए हैं, लेकिन विराट कोहली आउट हो गए और उसके बाद दो विकेट और गंवा चुकी है रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की टीम। चौदह ओवर में नवासी रन था जब मैंने पिछली बार देखा था स्कोर तो तीन विकेट के नुकसान पर। तो अगर आप देखें कि अभी जो करंट रन रेट है वो छह दशमलव तीन पांच का है, मगर ये विकेट जो है, ये विकेट लखनऊ की बहुत अलग है। ये कल की तरह नहीं है विकेट जो कल रात को, और कल जो दोनों मैच हुए वो भी एक रिकॉर्ड था मुकेश जी, उस तरह की नहीं है।
जी।
लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि आ, देखना तो ये है कि अब कितना मैच होगा और बारिश फिर ना आए, एक तो वो बात है। दूसरा है कि आ, अब जो अंतिम छह ओवर बने हैं इसमें किस रफ्तार से रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर अपने रन को, अपने स्कोर को बढ़ा सकती है।
बिल्कुल, जैसे आपने कहा कि कल का मैच भी काफी इंटरेस्टिंग था। मुंबई इंडियंस ने राजस्थान रॉयल्स को छह विकेट से हराया था। मुंबई ने 213 रन का लक्ष्य चार विकेट पर 19 ओवर और तीन गेंद में हासिल कर लिया था। राजस्थान रॉयल्स के यशस्वी जायसवाल ने बासठ गेंद में 124 रन बनाए, उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच घोषित किया गया। जायसवाल की बैटिंग को किस तरह देखते हैं?
शब्द नहीं है मेरे पास इनके बल्लेबाजी का वर्णन करने के लिए, क्योंकि ये 21 वर्ष का एक बच्चा वहां जाकर जिस तरह से उसने आ, मतलब जो खेल दिखाया, जो प्रदर्शन किया और लगातार करता आ रहा है।
जी।
मेरे ख्याल से यशस्वी का अगर हम रिकॉर्ड देखें, ऑरेंज कैप तो कम मिल चुका है, अधिक से बहुत सबसे ज्यादा रन उसी ने बनाए हैं और जिस तरह से उसने क्रिकेट को आत्मसात किया है, उस पे उसे साधा है, उसकी बड़ी तारीफ करनी होगी, क्योंकि जब हम देखते हैं उनकी पृष्ठभूमि किस तरह से आए, कितनी जद्दोजहद की और डोमेस्टिक क्रिकेट में भी बहुत अच्छा किया है, तो मुझे लगता है कि इस आईपीएल की सर्वश्रेष्ठ खोज हैं यशस्वी जायसवाल।
और कल की बात करें तो आईपीएल क्रिकेट में कल अहमदाबाद में गुजरात टाइटंस का सामना दिल्ली कैपिटल्स से होगा। ये मैच शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। और जाने से पहले गोल्फ की खबर। लॉस एंजलिस में जेएम ईगल गोल्फ चैंपियनशिप में तीन खिलाड़ियों के बीच चले प्लेऑफ मुकाबले में हारने के कारण भारतीय गोल्फर अदिति अशोक दूसरे स्थान पर रही हैं। अदिति ने अंतिम दौर में चार अंडर सड़सठ का कार्ड खेला, जिससे वो हन्ना ग्रीन और जियू लिन के साथ प्लेऑफ में पहुंची। टोक्यो ओलंपिक में चौथे स्थान पर रही अदिति प्लेऑफ में अपेक्षित प्रदर्शन नहीं कर पाई और आखिर में उन्हें संयुक्त रूप से दूसरे स्थान पर रहकर संतोष करना पड़ा। तो श्रोताओं, ये था हमारा आज का स्पोर्ट्स ज्ञान कार्यक्रम और आज हमने खेल खबरों पर चर्चा के लिए आमंत्रित किया था हमारे खेल विशेषज्ञ और वरिष्ठ खेल पत्रकार मलय नीरव जी को। मलय जी, आप हमारे स्टूडियो में आए और बहुत सारी खबरों पर चर्चा की, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो श्रोताओं, इसी के साथ मुकेश कुमार और पूरी स्पोर्ट्स ज्ञान टीम को दीजिए आज का कार्यक्रम समाप्त करने की इजाजत। आप बने रहिए समाचार संध्या के साथ। नमस्कार।